किसान भाइयों, मैं दशरथ धाकड़ आप सभी का स्वागत करता हूं एक और नए वीडियो में। किसान साथियों, आज हम बात करेंगे गेहूं की फसल में बालियां निकलते समय किसान भाइयों को कौन सा खाद देना चाहिए। एक ऐसी खास चीज़ मैं आपको बताऊंगा, इसका प्रयोग करने से काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। गेहूं की बाली लंबी मोटी बनेगी, पैदावार अच्छी होगी। जी हाँ किसान भाइयों, इस खाद का प्रयोग करने से काफ़ी बेहतरीन रिजल्ट आपको मिलेगा। आज के इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक जरूर देखें, वीडियो को अधिक से अधिक किसानों तक शेयर कीजिए। जो नए साथी हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी के निशान को भी दबाइए। किसान भाइयों, बालियां निकलते समय गेहूं की फसल में न तो कोई ग्रोथ प्रमोटर देना है, न ही कोई टॉनिक, लेकिन किसान भाई इस समय पर वो कौन सी चीज़ डाले जिससे गेहूं की जो बाली है वो लंबी बने, दाने अच्छे से भरे, दाना मोटा वजनदार चमकदार निकले। किसान भाइयों, गेहूं की पैदावार बढ़ाने का यही सबसे अच्छा समय होता है। ऐसे में किसान भाई बालियां निकलते समय एक खाद का स्प्रे कर सकते हैं जिससे गेहूं की बालियां लंबी मोटी बनती है। किसान भाइयों, अगर खेत में नाइट्रोजन की कमी है तो आप इस समय पर एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस का स्प्रे कर सकते हैं, जिसमें तेरह प्रतिशत नाइट्रोजन पाई जाती है। बहुत से किसान भाई सही समय पर गेहूं में यूरिया नहीं दे पाते हैं, जिससे बालियां निकलते समय पौधे को नाइट्रोजन की ज़रूरत पड़ती है या गेहूं की उतनी अच्छी बढ़वार नहीं हो पाती है। ऐसे में किसान भाई एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस का प्रयोग कर सकते हैं, जिसमें नाइट्रोजन प्लस पोटास का कॉम्बिनेशन पाया जाता है। इससे फ़ायदा ये मिलता है कि गेहूं की जो बालियां हैं वो लंबी बनती है। पोटास एक प्रकार से दानों को बड़ा करने का काम करता है, दाने के आकार को बढ़ाता है, साइज को बढ़ाता है। एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस भी एक पानी में घुलनशील खाद है। गेहूं की गबोट अवस्था से बालियां निकलते समय इसका प्रयोग आप कर सकते हैं, क्योंकि इसमें नाइट्रोजन भी पाई जाती है, जिससे गेहूं की बाली लंबी मोटी वजनदार बनती है। किसान भाइयों, अगर आपके खेत में भी नाइट्रोजन तत्व की कमी है या पौधे की बढ़वार रुक चुकी है, बालियां छोटी रह रही है या बालियां एक साथ नहीं निकली है, तो उस कंडीशन में आप एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस का स्प्रे गेहूं की फसल में कर सकते हैं। दो से पाँच दिन के अंतर्गत ही आपको रिजल्ट मिलेगा। यह स्प्रे करने के बाद आपको गेहूं में कोई भी स्प्रे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इसमें पोटास भी खेत को मिल जाता है, जिससे गेहूं की बालियों में दानों का भराव अच्छे से होता है। किसान भाइयों, पोटास का प्रयोग करने से गेहूं की बाली लंबी मोटी भी बनती है, साथ ही दानों को वजनदार बनाने का काम भी पोटास तत्व कर देता है। इसलिए किसान भाइयों को सस्ता सुंदर खाद मैं बता रहा हूं, इसका प्रयोग करने से गेहूं की उत्पादन क्षमता बढ़ती है, बालियां लंबी बनती है। एक एकड़ में एक के जी एन पी के तेरह जीरो पैंतालीस का एक सौ पचास से एक सौ सत्तर लीटर पानी में आप इस स्प्रे के माध्यम से प्रयोग कर सकते हैं। किसान भाइयों, इसका प्रयोग करने से खर्चा बिल्कुल नाम मात्र का आता है और किसानों को अच्छा रिजल्ट मिलता है। किसान भाइयों, अगर आप भी गेहूं की बालियों को लंबा मोटा वजनदार करना चाहते हैं तो इस खाद का स्प्रे गेहूं में कर सकते हैं और गेहूं के उत्पादन को बढ़ा सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, किसान भाइयों तक वीडियो को शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। जल्द आपसे मिलेंगे नए वीडियो में।